हेलो फ्रेंज वेलकम तो मैं चैनल दे ग्रीन स्टोरीज आज हम बात करेंगे दे बेस्ट इंडोर आउट्डोर प्लांट के बारे में जिसका नाम है सिंग्वेनियम सिंग्वेनियम इस वन अप बेस्ट प्लांट विच लाइट दा मुस्ट सबसे बड़ी बात है कि इस प्लांट की जादा केर करने की जरूरत नहीं है और यह बहुत खूबसूरत लगता है आपके घर के बॉट में भी और अगर आपके पास गार्डन है तो गार्डन में भी य प्लांट काफी अच्छा ग्रो करता है और अगर आप इसको घर के अंदर डेकोरेट करना चाहते हैं जहां पर प्रॉपर लाइट नहीं आती है तो आप इसे घर में भी रख सकते हैं और वीक में एक बार आप इसको जरूर दूप में रख दीजे एक दो दिन के लिए ताकि इसे प्रॉपर सडलाइट निर जाए यह प्लांट एक फास्ट्रॉइंग प्लांट है काफी तेजी से बढ़ता है यह काफी अच्छा ग्रो करता है और इस प्लांट को कॉमनली हम ऐरो हैट कहते हैं क्योंकि इसकी जो लीव से उसके उपर कुछ ऐरो हैट टाइप के आपको में स्प्रिंट दिखेगा जिसकी वज़े से इसको हम एरो हेट के नाम से भी जानते हैं यह प्लांट आपको बहुत सारे शेड्स और कलर में देखने को मिलेगा इस्पेशली ग्रीन कलर नियॉन कलर वाइट कलर एंड पिंक कलर एंड रेड ऑलसो यह बहुत कॉमन कलर्स हैं संग्वैनियम की जो आपको लगबग हर जगे देखने को मिलेगी इस प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी की बिज़रूत नहीं है इसकी जो सता है जहां पे जड़े होती है यह हलके से नमी चाहता है बस अल्टरनेट डेस अगर आप इसको वाटर देते हैं अल्टरनेट है काफी बुशी प्लांट है और अगर आप देखिए तो यह दोनों फॉर्ट मेरे एंडोर प्लांट से यह मोसली स्लाइट शेड में रहते हैं या फिर इन्हें काफी दूप नहीं मिलती है फिर भी अच्छा ग्रो कर रहा है इसकी लीव भी काफी अच्छी है अगर आप द हो रहा है और भी ग्रीन हो रहा है यह देखिए इसकी नई लीव आ रही है मेंसी प्लांट और भी मेरा अच्छा हो रहा है इत मींस कि कोई भी प्लांट अगर आपका इंडोर है या फिर वह बाहर है संलाइट में तो उन दोनों प्लांट में कुछ जगा डिफरेंस नहीं आ हो रही है तो उसको तुरंत उस पेड़ से अलग कर दें अधरवाइस वह एक जो लीव खराब है उसकी वज़े से वह डिफेक्ट और भी लीव में जाती है और प्लांट खराब होने का डर रहता है इसलिए हमेशा इस चीज़ को ध्यान में रखें आईए अब हम बात करते ह है कि इस प्लांट को कैसे लगाया जाए इस प्लांट हो लगाने की दो खास तरीके हैं सबसे पहला इन तरीका है इस प्लांट की जड़को निकाल के और एक प्लांट से multiply कैसे किया जाए प्लांट को यह best way है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं मैंने अपने एक प्लांट से कई सारे cuttings ली है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं मैंने अपने एक प्लांट से कई सारे cuttings ली है नौट से जहां से कई सारी लीव्स निकलती है उसके बाद इन सारी कटिंग्स को मैं एक साथ एकठा करके किसी भी बॉटल या किसी भी जग में इसको स्टॉर करके रग देंगे पानी भरके जैसे हम mostly अपने money plant को भी दिखा होगा हम पानी में रग देते हैं और उसमें roots निकल आती है सेम वे इस प्लांट का भी है इन सारी कटिंग्स को मैं इस बॉटल में रख के रख दूंगी और फिर मैं कुछ दिन बाद like 30 डेज और 45 डेज बाद इसको चेक करूंगी कि इसकी क्या पोजिशन है मीन्स इसमें रूट आये प्रॉपर या नहीं आये एक प्लांट को कई प्लांट में मल्टिप्लाइ करने के लिए हमें थोड़ा इंतजार तो करना ही पड़ेगा तो इसको अगर आप किसी भी जग या बॉटल में रख के अपने घर के किसी भी कॉर्णर में भी अधर डेकोरे के बाद मेरे इस प्लांट में कितने प्रॉपर रूट कितने अच्छे से रूट निकला है मेंस मेरा एक एक जितनी भी कटिंग्स थी जितनी भी मेरी कटिंग्स थी सारी कटिंग्स में प्रॉपर रूट आ गई है इत मीन्स कि मेरा एक प्लांट कितने प्लांट में आपको दिखाई देने लग जाएगी प्लांट को प्रॉपगेट करके एक प्लांट को मल्टिप्लाई करना एक बहुत ही अच्छा तरीका है और यह काफी अच्छा भी लगता है इसका जैसे आपने कभी मनी प्लांट को भी बॉटल में रखा होगा अपने घर में सेम उस तरी से आफे दिन जीन शेट का प्लांट है और उसके बाद यह नियॉन देन यह वाइट यह वाइट बहुत खूबसूरत लगते हैं और यह पिंक वाला तो यह सारे प्लांट को आप एजली प्रोपागेट करके काफी सारे बढ़त बना सकते हैं और अपने घर को या अपने गा thank you so much